नमस्कार दोस्तों, यूथ डेस्टिनेशन में आपका स्वागत है, तो काफी दिन से जिस चीज का हम लोग इंतजार कर रहें थे, और जो हमारा प्रोग्राम एक बाप प्रारम किया गया था, जो में सांसर राइटिंग वला था, वो किसी कारणवस बीच पे रोक दिया गया लेकिन आज से उसका पुना प्रारम किया जा रहा है, और उसको आप हमारी बेफ साइट पर सीधे जाके देख सकते हैं, उसको आप कैसे देखेंगे, उस चीज को यहां पर हम डिस्क्राइब करेंगे, और उसके बाद में उस क्वेस्चन का डिसकस किया जाएगा, और क्वे कौन से टर्म उसमें आप यूज करेंगे, कौन कौन से डाइमेंशन उसमें होने चाहिए, उन सारी चीजों को उस वीडियो के माध्यम से आपको जैसे आज आज आपका क्वेस्चन अप्लोड किया गया, तो अगले दिन मॉर्णिंग में उसका पूरा मॉर्डल अंसर बिद एक्स्प्लानेशन के साथ में आपको प्रोवाइट कर दिया जाएगा, तो स्टार्ट करते हैं, तो यह आप आएंगे हमारी वेपसाइट के डैस्ट बोड में करेंट अफियर वाला सेक्शन है, करेंट अफियर वाले सेक्शन में मेंस आंसर राइटिंग का एक टैब बना ह हैं, उनको आप पढ़ सकते हैं, पढ़ने के बाद में, आज हमारा डे फाइव है, डे फाइव में मेंस का जो क्वेस्चन है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, तो क्लिक करने के बाद में, आपको इस तरह से हमारा डैस्ट बोड कुलेगा, ब्लॉग कुलेगा, जहां पे लानसर को भी यहां पर डिसकस किया जाएगा उसके फॉर्मेट को डिसकस किया जाएगा तो देख लेते हैं पहला क्वेश्चन है कि भारतिय संस्कृत में प्राचीन काल से आधुनिक काल के काल तक के अगर काल रूप में देखा जाए तो जो साहित पहला क्वेश्चन है भारतिय संस्कृत में प्राचीनकाल से आधुनिकाल तक जो कला के रूप है साहित और वस्तु कला है इसके प्रमुक पहलों से संबंधित question है तो जो पहला question है कि मुगल वात्साहों के मकवरे मुगल सासकों के उत्थान और पतन की कहानी को प्रतिविंबित करते हैं आप इस कथन से कहां तक सहमत हैं साउधारण इसको असपस्ट करना है और इसका English version है तो जो question पूछ रहा है कि मुगल बात्साह के जो मकवरे थे मुगल समासता 1526 से उसका प्रारम होता है और औरंग जेब दुतिये जो एक्सपार होते हैं 1762 तक आते हैं वो सबाबत होता है तो वो किस प्रकार से उसके उत्थान और पतन की कहानी को प्रत्वेंबित करता है उसी चीज को phase-wise आपको define करना है इसका answer आप लिखे हैं लिखने के बाद में आप इसके dashboard में इसको आप link कर सकते हैं बाद में साम को इसका explanation आपको provide किया जाएगा कि कौन कौन से topic कौन कौन से चीज़ें इसना mention करनी थी बढ़ते हैं दूसरे question की तरफ दूसरा question है जो कि संबंदिद है government policies intervention for the development in various sector for including arising and designing and its implementation के लिए है यह topic आपका general study paper to quality or governance है इसमें जो question है question कह रहा है कि RTI संसोधन विदेक 2019 में प्रस्तावित संसोधन क्या है जो RTI amendment bill 2019 अभी controversy में रहा है काफी debate रही है उसमें तो उसमें कौन कौन से प्रस्तावित अवेड्मेंट जो उसमें प्रस्तावित प्रपोज अमेंडमेंट है उनके बारे में आपको describe करना है उसके बाद में यह कह रहा है कि transparency and accountability लाने के लिए या उसको सुनिश्चित करने के लिए सूचना आयोग की भूमी का किस प्रकार प्रभावित करेगा यह RTI संसोधन विदेक इसके बारे में आपको लिखना है जो question का English version है वो कह रहा कि what are the proposed amendment in the RTI amendment to bill 2019 and how will the information commission affect the rule of transparency and accountability या जो सूचना आयोग है उसके उसकी जवाब देहिया पार दरसिता है उसको किस प्रकार से हमपर करेगा उसके बारे में आपको describe करना है इसका detail answer आपको शाम को एक दिन बाद में इसकी जो वीडियो discussion आपको provide करवाई जाएगी उसमें वो सारी चीजें बिल जाएगे दूसरा statement है और दूसरा question है कि भारतिय अर्थवेवस्था जो की संबंदित है भारतिय अर्थवेवस्था योजना संसाधनों को जु योगदान बढ़ाने के लिए किन-किन छेत्रों में निवेस बढ़ाने की हो सकता है यह question का पहला part हो जाता है और दूसरा जो part है इसका कि क्या देश की महजूदा चुनोतियों से निपटने के लिए ऐसा करना कारगर होगा तो यह question अगर देखा जाए तो economic survey से directly and directly related है के योगदान को बढ़ाने के लिए जो अभी proposal आपको मिला है economic survey में काफी सारी चीजें further point आपको हहां से मिल जाएंगे तो संबंदित यह वहीं से है और भारत की जो 5 trillion economy बनाने के लिए किया गया है तो यह उसका भी संबंद इसमें जलगता है उस चीज को भी आप मेंसन करक किस प्रकार से बढ़ाया जाए उसमें निवेस बढ़ाया जाएगा तो agriculture productivity बढ़ेगी तो उन सारे dimensions को आप लिखते हुए यहाँ पे आप इस question का answer दे सकते हैं model answer इसका साम को discuss होगा और इसकी वीडियो morning में आपको मिलेगे बढ़ते हैं अगले प्रस्न की तरफ प्रस्न सं अनप्रद्योगी की कि अनप्रयोगों का जो प्रभाव है उससे संबंदित है तो इसका जो question है कि चेहरा पहचानने की जो तकनीक है को समझते हुए यहां बताइए कि वीधी प्रवरतन में इसके उप्योग से किस प्रकार के पईडाम प्राप्त हो सकते हैं आलोचारत्मक टिपड़ी करना है यानि इसका जो इंगलिस वर्जय ने कह रहा है कि explain the face recognition technique and what kind of consequences will be obtained from its use in law enforcement यानि जो कानून का enforcement है उसको प्राब्द करने के लिए जो face recognition technique है यह कहां तक सहायक हो सकती है इसका critically analyze करना है आपको critically comment करना है तो यह आपका important topic है अभी science and technology यह काफी दिन debate में रहा है तो इस चीज को भी आप पढ़के इसका answer लिखने की कोशिस करिए और evening में इसके solution को provide किया जाएगा next question है जो ethics से related है ethics से भी कह सकते हैं और यह question basically अगर देखा जाए तो कानूनी आधार पर देखा जाए तो general study paper 2 से है लेकिन अगर इसके ethical dimensions को जोड़ दिया जाए तो यह ethics से संबंदित हो जाता है तो आपका जो प्रोस्पेक्टिव होना चाहिए वह आप इसे general study paper 2 and general study paper 4 दोनों के देख सकते हैं तो question है कि दल वदल विरोधी कानून होने के बावजूद भी दल वदल की जो बढ़ती हुई घटनाएं है वो के माध्यम से इनको सुद्रण बनाया जा सकता है ठीक तो यह जो अभी करनाटक में political turmoil चल रहा था बीजेपी के संसद उसमें तूट रहे थे और Congress में Congress के बीजेपी में तो उसके ऊपर यह question बनाया गया है वहां से आप उसके intention आपकी और जो content होगा आप उसी को base बना कि उस recommendation board दिख रहा है यहां पर जो comment वाला section होता है आप यहां पर अपना answer लिखने के बाद यह जो upload image का option है यहां पर type को click करेंगे तब आप अपने dashboard से उस चीज़ जो image आपने क्लिक किया है अपने answer की उसको यहां पर upload कर देंगे upload करने के बाद में उसके answer को यहां पर check किया जाएगा और check करने के बाद में आपको उसका एक बहतर answer मिल जाएगा और साथ ही साथ उसका video solution भी provide किया जाएगा तो इस तरह से आज का यह question है कुछ और चीज़े मैं आप से डिसकत कर आपके साथ discuss करना चाहता हूं कि current affair का जो segment है उसको आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप यहां पर आएंगे daily current affair, daily current affair में the Hindu में हम लोग 3 चीज़े provide करवा रहे हैं, the Hindu का editorial analysis आपको provide किया जा रहा है, daily MCQ provide किया जा रहे है और साथ ही साथ current affair भी आपको provide किया जा तो एक बार मैं दिखा देता हूं कि आपको किस तरह से content यहां पर मिल सकता है, जिससे 27 July के दिन जो इस तरह से आप content को यहां पर प्राप्त कर सकते हैं, जो कि UPSC से related questions यहां पर जो महत पूर्ण होते हैं, उन सारी चीज़ों को यहां पर समाहित किया गया है, उसके बाद मे एडिटोरियल discussion है, एडिटोरियल में आपके दा हिंदू के important editorials होते हैं, उनका संपूर्ण हिंदी translation, exact translation, यहां पर live mint, जो कि महत पूर्ण news होती हैं, उनको यहां पर आपको provide कराया जाता है, तो आप इसको भी daily basis पर पढ़ सकते हैं, जो कम महत पूर्ण वाले मुद्दे हो उनको हम लोग question के मादन से cover करते हैं, और उसके बाद में daily mcq आपको provide किया जाएगा, daily mcq में आप देखिए, तो daily mcq यहां पर आपको मिल लाएगा, और daily mcq में जो पिछले दिन की महत पूर्ण news होती हैं, उनसे संबंधित question बनाया जाता है, UPSC level का, और उसका bid explanation आपक लगातार follow कर सकते हैं, और अपने answer को लिख सकते हैं, धन्यवाद दोस्तों